दूसरा जो सेडल है यह क्या है यह इंडियन केवलरी सेडल जो आर्मी वाले और पिलिसवाले यूज़ करते हैं अजय पूलीस बोगेरा में जो यूज़ होती है उसरे एक आती है इंगलिस प्रेम के लिए ठीज इस्टे नहीं के लिए ठीए कि उसमें आप वर की 10 मिंट का कर यह पात से च्छे घंटे की जो राइड करनी है इसके लिए सेडल बैष्ट है अच्छ यह अब आप ने इसके इसके साब से भी आती है अगर ज़्यादा टाइम करनी तो यह कम टाइम करने तो इसके लिए अलग काठी है इसे इंडिया में आपके पास करीबन उरीजनल जो यह ज़ने को पर लएदर का काम रहता है अभी सेडल में भी क्या है पास साथ तरीकी सेडल आती एक आती है पंद्रासोर रुपेगी उसका जो यह चेचीस आती है कि यह बहुत कमजोर आती है अगर आदमी एक कुंटल का बेट गया तो उसका बेंड ही हो जाएगा यह सिडल आती है करीबन साड़े चार पात जार रुपेगी तो यह करीबन पास सल पुरा नहीं है अब यहां सब खुल अब ऐल वह दुकानादार होता है वो घुटे वाले उन रुट मुलाकात होती है यह जान जाता है आदमी कितना नहीं हुआ है हम दुकान पर जाते हैं पास अधम बैढए जाते हैं अर वह हमें जानता है कि यह सब कुछ समझते हैं तो वो हमें उसकी रेट में आप समलो 20-30 परसंट का फर्क हो जाएगा जो सेडल हमें जैसे मालों चार से आपके जो आपको देगा उसमें थोड़ा कम मार्जन ले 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 लिए जो खड़ा होके इस्टीक हाथ में लेकी बात कर रहा है त मान के चलो आदा कमी सन ले जाएगा तो यह क्या होता आप कितनी बार उससे क्या खरीद रहे हो और कितनी बार आपकी मुलाकात है वो सामने वाला भी तो समझता है ना यह जो सेडल होती है लॉंग राइट के लिए बैस्ट है अच्छान के लिए लंबी दूरी के लिए करी चालीस पचास किलोमेटर चलना पासाथ गंटे तक आपको इसको राइट करनी है वेस्टन के लाती है वेस्टन सड़ल अमेरिकन जो अधुली बड़ी आती है अच्छा थुड़ा बड़ी आती है मकर उसमें क्या होता है तो इस पर बैठने के वाद मां आदमी और रहता है बाकि अगर आपके कमपड के हिसाफ से अगर आप चाहो तो इसको पर एक डंलप का भी लगा सकते हो अच्छा डंलप का टाइप से हाँ ने सेडल टाइप के पूरा बेग बना हुआता है वह उस पर रख दिया तो उसमें क्या यह वह अलगी काठी आती होगी उसके उपर आज सब्सक्राइब आपको यह लग जाता कि यह सेडल इसके लिए बेटर है बेटर है तो वह उसी पर लगाओ या ने अब आपने जैसे अब आपको सेलल टाइट करनी है तो एक ही बार में आप पूरी टाइट मत करो क्या अगर एक ही बार में कर दी तो गोड़ा पेट फुलत पर दबेगा खीचाएगा तो आपने इसको फर्स्ट एक हौल में ले लिया यह ले लिया अब दूसरा आपको खीचा है इसका तूटा वह अब भी जैसे इसको यह ले लिया ठीक है तो अभी बहुत तो अब ही आप इसको आप एसे करते हो गया गोड़ा खोलने के पहले फिर टाइट कर दो बेचने के पहले एक बार और टाइट कर दो उधर दीला करना लास्ट पर कर दो इसकी जो फली आती ने टूड़ गई यह क्या अब राइडिंग अन्य चाल उनिए उसलिव बना अब अब टीजन अब हमरा के 15 अप्रेल से ओफ सीजन हो दाता है जब जुलई के पहले अमको तो उससे पहले आप सारी तैयारी कर लेते हों पूरी उसका कर लेंगे तो जैसे कि इतना कस देते हो तो गोड़े का पेट दपता कि अब अब कर दो एक बार खोल दो उदर कितना लास्ट पे एक बर खोल ओड़े अब इसको कहाँ दो अब शैक्त काटि शायद में चेंज लिए बिका तो इस निए पर इस निए जी आए अब आपको चेक केसे करना है पहले वाली थोड़ी सी छोटी रह गई थी इसलिए ना अब आपको चेक केसे करना है चार उंगले गुज़ जाए इसके अंदर फिर भी एक होल इसका वह टाइट होगा जब राइट करेंगे जब अभी आपने एक दिरे दिरे इसलिए कि क्या तो गोड़ा बंदा हुआ है और अगर आपने इसको कितनी बाद क्या होता बहुत सारे गोड़े है ना जब आप यह टाइट करते हो तो पीछे गिरने का चांस रहता है यहां से आप इस तरीके से रखो यह खुल जाए अच्छा यह जटका देते ही खुल जाए बहुत बहुत से क्या होता इसी घाट लगा देंगे फिर लगा देंगे चार पाज और गोड़ा गिर गया अच्छा आप बैस ठेक है अगर गोड़े को बाद जैसे गिरने वाला आप रसी खीचोंगे तो गोड़ा फुल जाए तो इसको खीचा रात मिल जाएगी बाकि क्या हमेंस अब आप बादना है तो इसको आप ऐसे कर दो तो क्या गोड़ा मुह से खोल नहीं पाएगा बस क्या अब अब अपने को बढ़ गई तो इसको इस तरीके से बांग दिया है आप देखना के उल्टे भी गिरते जब टाइट करते हैं तो इसको घर जाते हैं क्योंकि यह दबावाता था वो यूस्त नहीं होता है क्या नहीं गोडे के आन्य उसके प्रैक्टिस में नहीं रहता है अभी आपका हो गया अब आपको और यहां से खूल के और यह को गय में बांद देंगे यह की पांव खूल देंगे पिर ओसी एक। और आपको कत्रूर के चोल और हो गए है तो आप दुरूरत है तो आप इसा से थेख करें हाल डाल के ? तो यह इस तरीके से काठी के उपर यह पागड़े लगा के रखने हैं अगर आपको पांच मिनिट का ब्रेक ही देना है तो आपको यह इदर डाल दीजिए वह उदर डाल दीजिए अच्छे नहीं जब आप उतर गए और गोड़ा रेस्ट कर रहा है तो यह इदर उदर आपको इंसिदेंस में ने देखे हूँ है अब किया बहुत लंबा टाइम हो गया अब आपके पागड़े यह ठीक है अब आप गोड़ा पकड़ के चल रहो है कई बान रखा है गोड़े को यह मक्खी खाई गोड़े ने मूँ यह किया इसका दात में फस गया तो दात में तो हमेशा अगर आपको दस में ब्रेक देना है तो आप एसे कर लो फिर दो अदला जाए करे गा तो इसका उपर नहीं फसेगा और अगर रेक फिनिश हो गई है तो बेस्ट यह है कि आपको यह किया इसमें डाला टाम होगी में और इसको खोलने में आको कई करने आप कासर आपको आपके लंभाकि की साफ से देख ना है यहां जैसे कि मालू मैं जा रहु हम तो मेरी मेरी मेरे हाथ के बराबर होने के यह हात के बराबर यह होना च्जिए उसके बाद भी अप Mac上 बंशक्त हो सकते हो और ऐग्र मेरे थोड़ा सना आपकाब तरह उपर निच्छ लंबे कम है यह इतना हो गया यह करीबन 4 फिट के साड़े 4 फिट का जो बच्चा होता ना उसके लिए ठीक है अब अगर मैं पास फिट नो इंच का हूं यह मेरे लिए मैं जान तक मानता हूं यह ठीक है हो सकता है मुझे एक यह दो होल कम करने अगर इसने आपको पावर कम रहेगा और अगर इसने आपने बोंगली डाली और इसे पकड़ लिया तो आपका हाथ का दो अगली डालके बोंगली बीच में अपनी लास्ट वाली इंगली इदर अनगुठा एसे नीचे इससे मूवमेंट आप इधर-उदर कर सकते हो अब इसको बेठना है जो को दौट लीए गया अब यह अदर बेठना करने का अचा जली को इकड़ सा बड़ारा क्शल मैं आपको जब बेठना इतना मुझा आपकर बैठना इतना मुड़ा है अचे निकि और आकी निट और आपकी यह गया या आपका सीदा नहीं नहीं ay सीधा हो यह बहुत लंबा जा रहा है यह आपका गुटन यह जो गदी लगी हुई है यह होल्ड करने के लिए राइड अगर करते हो तो आपको जब राइड शिखाते तो यहां एक सिक्का रख देते हैं सिक्का रख देते हैं यह रुपए गजो यह पहले है इसलिए अगर शिक्का गिर गिया आपकी पकड़ पक्की नहीं है अगर आप पक्की अपन पूरा आयन के पूरा 50 परसंट अंदर नहीं जाना चाहिए यह बीस से तीस परसंट यानि काली पंजह के पंजह पंजह इतना सा तो पाव निकले है जैसे कि आप जब राइट कर रहे हैं तो अगर यह पूरा यह पूरा वजन आगया मेरे हिप्स के ऊपर अगर इतना ही डाला हुआ है तो आप का वजन रहेगा यह उपर आप खड़े हो सकते हो आप गोड़ी को जोड़ी हो आपको यह से नहीं चलाना है यह से गोड़े के लगाम पे ज्यादा असर पड़ता है खिसता है ना अब दस नहीं के अब गोड़ा इसके साथ चलने लग जाएगा जैसे अभी यह चल रहा है यह फिर आपको रोट करना किके अब बुड़ क्या होता है तो यह अपने दुड़की बोलते है अच्छा नहीं कि फोड़ा सा उसमें आपनी यह फस्ट दी आपने तो अभी आपने सारा वजन इसी को पर दे रखा है कि यह पर पैर के उपर आपके उपर यह आपने जो पैर आपना वो टाइट कर रहा है भी यह दबाव दे रखा है तो यह मेरा जो गुतना है यह यहां टाइट रहेगा अगर आपने जूँदे रखें के तो पाओ आपका अंदर गुषेगा बाहर गुषे गार अब क्या गोड़ी को आपको यह चला रही हो तो इस घ्रण चलब कर नाया बंदा भी सी कर तो वह इंगे इसी चीद्ग को फोलो करें को डिवा रहेगा और कोई भी और गोड़े पर यह बहुत दीरे चलाएं कि एक तरीके से टेलते हुए चलाएं पास की स्पिट पर लाएं यानि कि एक साथ चालेज पर पहुंचाने की करें घोड़े के आदा तुझा की बेटते ही भागना अब यह खड़ी हो गई है अच्छा यह खड़ी रहेंगे अगे चुप्चाब वह इसकी स्पूर पकल लिए तो वह बैलेंस बना नहीं बना क्या है तो और भी कोई चीज है जो इसमें साबदानी रखी जाए साबदानी का ता आपको यह देख लिया बोस से गोड़े क्या था बहुत से आदमी को ध्यान नहीं रहता है और वह इसा पुट्ख्या लगाता अच्छा पुट्भडो खिच्वाने के लिए अच्छा रख लिया बोस से गोड़े को पसंद नहीं होता है यह जो आप इसमें प्लास्टिक की पानी की बोतल रखते हो भी हो read प्लास्टिक की आपको लेके भाग सकता है तो किस तरीके की बुतल रखें लिए उसमें क्या होता है वह जो नहीं है वो डरते हैं अगर उसके आपका हाथ के दबाव से आप एक प्लास्टिक बुटल दबी कि प्लास्टिक की नोज होती है बहुत सो गोड़ों को पसंद ही नहीं होती है अच्छा वह पास साल तक भी वसंद नहीं करते हैं यह नहीं के ज़रूरी कि वह तीन साल का इसलिए पसंद नहीं करता है अगर आप उसको भीड़े ट्रेंड कर दो कर दो